नमस्कार, आइए जानते हैं साल 2024 में छठ पूजा कब है। छठ पूजा में नहाय खाय, खरना, संध्या अर्घ, उषा अर्घ देने का समय क्या है, इन सब की जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। वैदिक पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि से छठ पूजा आरंभ होती है, जो पूरे चार दिनों तक चलती है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान की लंबी आयु, अच्छे स्वास्थ्य के लिए करीब 36 घंटे तक निर्जला व्रत रखती हैं। इस व्रत को सबसे कठिन व्रतों में से एक माना गया है। छठ पर्व का आरंभ नहाय खाय के साथ होता है और व्रत का पारण चौथे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के साथ समाप्त होता है। इस पर्व को बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल आदि जगहों पर मनाया जाता है। आइए अब जानते हैं 2024 की छठ की तिथि। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक शुक्ल षष्ठी तिथि के साथ छठ पूजा आरंभ होती है। साल 2024 में षष्ठी तिथि 7 नवंबर को सुबह बारह बजकर इकतालीस मिनट से आरंभ हो रही है, जो 8 नवंबर को सुबह बारह बजकर पैंतीस मिनट पर समाप्त हो रही है। इस साल छठ पूजा 7 नवंबर को रखा जाएगा। इस दिन शाम के समय सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा। छठ पूजा का पहला दिन नहाय खाय 5 नवंबर 2024 मंगलवार। छठ पूजा का दूसरा दिन खरना 6 नवंबर 2024 बुधवार। छठ पूजा का तीसरा दिन संध्या अर्घ 7 नवंबर गुरुवार और छठ पूजा का चौथा दिन उषा अर्घ 8 नवंबर शुक्रवार को दिया जाएगा। छठ पूजा के पहले दिन को नहाय खाय कहा जाता है। इस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट पर है। इसके साथ ही सूर्यास्त शाम पाँच बजकर इकतालीस मिनट पर है। इस दिन व्रती स्नान करती हैं और एक समय भोजन करती हैं। छठ पूजा के दूसरे दिन को खरना कहा जाता है। इस दिन छठी माता के लिए भोग बनाया जाता है। शाम के समय मीठा भात और लौकी की खिचड़ी खाई जाती है। छठ पूजा अर्घ। छठ पूजा के तीसरे दिन शाम के समय सूर्यदेव को अर्घ दिया जाता है। इसके साथ ही बांस के सूप में फल, गन्ना, चावल के लड्डू, ठेकुआ आदि अन्य सामग्री रखकर नदी सरोवर के अंदर खड़े होकर पूजा की जाती है। इस दिन सूर्यास्त शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट पर है। उषा अर्घ। छठ पूजा के चौथे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है। इस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट पर है। इस दिन व्रती अपने व्रत का पारण कर देती हैं।